एक फ़ाइल बना रखी है, पहले मैं बता देता हूँ oops डॉट पी हम यूज़ करेंगे क्या? class कीवर्ड का class और कोई भी class का नाम हम पास कर देंगे। बस कैमल केस में हम रखते हैं मोस्टली class का नाम। कैमल केस का मतलब है कि अगर मान लो दो वर्ड की class है तो पहले वर्ड का पहला लेटर कैपिटल और दूसरे वर्ड का भी पहला लेटर क्या होगा कैपिटल, और class के नाम के बीच में कभी भी स्पेस नहीं आता। तो मैंने एक डेमो नाम डेमो नाम से class बनानी, तो मैंने एक बना दी class डेमो और class. देखिए डेमो में डी कैपिटल और class का सी कैपिटल। ये नाम ज़रूरी नहीं है, आप नाम कुछ भी रख सकते हैं, class का नाम कुछ भी रख सकते हैं, बस class का नाम हमेशा हम कैमल केस में रखते हैं, जिससे वो पता चल जाए कि ये क्या है, class बनी हुई है। फिर कॉलन, कॉलन लगा के हम class को हमने क्या कर दिया, स्टार्ट कर दिया। अब class के अंदर क्या डिफाइन होता है पहले ये मैं बता देता हूं। class के अंदर आप डिफाइन कर सकते हैं फंक्शंस को और वेरिएबल्स को। तो हम पहले क्या करते हैं, एक class के अंदर एक वेरिएबल बनाते हैं। देखिए फिर वेरिएबल बना के उसको हम ऑब्जेक्ट के थ्रू कॉल कैसे करेंगे वो हम समझेंगे। देखिए एक वेरिएबल बनाते हैं class के अंदर, मैंने वेरिएबल बनाया a equal to ten, okay, a equal to ten बनाया और अब मैं इस वेरिएबल को कॉल करना चाहता हूं class के बाहर, मतलब class ये कंप्लीट हो गई, इसके अंदर एक वेरिएबल आया। अभी फंक्शन भी मैं बताऊंगा, मगर मैं पहले वेरिएबल से स्टार्ट करता हूं कि एक वेरिएबल बनाया a इक्वल टू टेन। अब देखिए अब आप इसको रन करेंगे इस फाइल को तो अभी कुछ नहीं मिलने वाला, देखिए कुछ नहीं मिलेगा क्योंकि class बनाया और उसके अंदर आपने एक वेरिएबल बनाया a equal to ten. Class का जब तक आप ऑब्जेक्ट बना के उसको वेरिएबल को कॉल नहीं करेंगे तब तक वो कॉल नहीं होगा। तो देखिए अब ऑब्जेक्ट कैसे बनता है मैं आपको बता देता हूं, बहुत ही सिंपल है ऑब्जेक्ट बनाना। देखिए class का ऑब्जेक्ट हम बनाएंगे कैसे पहले वो देखते हैं। देखिए class का ऑब्जेक्ट बनाने के लिए कोई भी आप वेरिएबल का नाम पास कर दें यहाँ पे, तो वेरिएबल का नाम मैंने बना दिया मान लो डेमो ऑब्जेक्ट। ये वेरिएबल का नाम कुछ भी हो सकता है, ये एक वेरिएबल है, बस मैंने इसका नाम रखा है डेमो ऑब्जेक्ट। देखिए डेमो ऑब्जेक्ट नाम का वेरिएबल बनाया, यहाँ पे आप अपनी class के नाम को यहाँ पे आप डिफाइन कर देंगे तो आपकी class का नाम क्या है, डेमो class, और यहाँ पे आपको राउंड ब्रैकेट लगा देना है। बस ये एक सिंपल सा क्या बन गया, एक ऑब्जेक्ट बन गया demo object equal to demo class. बस ये ध्यान रखना जब आपको ऑब्जेक्ट बनाना है तो यहाँ पे राउंड ब्रैकेट को डिफाइन करना है। एक बार मैं इसको रन कर लेता हूं जिससे आपको पता चल जाएगा। देखिए कोई भी एरर अभी तक आई नहीं है, आपने एक ऑब्जेक्ट तो बना दिया, अब उस ऑब्जेक्ट के थ्रू उस ए को कॉल भी कर सकते हैं। ए को कॉल करने के लिए बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है, मैं यहाँ पे प्रिंट कर देता हूं डेमो ऑब्जेक्ट। तो डेमो ऑब्जेक्ट को नहीं प्रिंट करना, डॉट आप यहाँ पे लिख देंगे ए, तो वो इस class के उस वेरिएबल को क्या कर देगा, कॉल कर देगा। किसके थ्रू कॉल कर देगा, ऑब्जेक्ट के थ्रू। देखिए टेन आपके सामने प्रिंट हो गया। तो सिंपल सा है, ऑब्जेक्ट बनाने का प्रोसेस क्या है एक बार मैं आपको बता देता हूं। ये डेमो ऑब्जेक्ट नाम का वेरिएबल लिया, इक्वल टू Class का नाम और राउंड ब्रैकेट। ये ऑब्जेक्ट किस नाम का बना है, डेमो ऑब्जेक्ट। अब इस ऑब्जेक्ट के थ्रू आप Class के किसी भी वेरिएबल और किसी भी फंक्शन को आप क्या कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। आप कितने भी ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। देखिए मैं आपसे कहता हूं एक और ऑब्जेक्ट बना दो आप, यहां पे मैंने इसको कॉपी किया और यहां पे रख दिया और डेमो ऑब्जेक्ट वन कर दिया। देखिए यहां पे मैंने डेमो ऑब्जेक्ट वन नाम रख लिया। अब मैं इसके थ्रू भी क्या कर सकता हूं, कॉल कर सकता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए डेमो ऑब्जेक्ट वन के थ्रू भी मैं क्या कर सकता हूं, कॉल कर सकता हूं ए को। तो दो ऑब्जेक्ट बन गए एक Class के। तो एक Class के आप कितने भी ऑब्जेक्ट क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं। देखिए रियल लाइफ एग्जांपल कैसे हो गया। मान लो कि एक कार नाम की मैंने Class बनाई, और कार तो कोई सी भी हो सकती है ना, आप कितनी भी कार को यूज कर सकते हैं, कार वैगनार भी हो सकती है और ऑल्टो भी हो सकती है, तो कोई भी हो सकती है। मगर Class जो बनी वो कार और ऑब्जेक्ट मैंने बनाया वैगनार, तो वैगनार वैगनार के फंक्शन को कॉल कर लेगा, जो ऑल्टो के ऑल्टो के फंक्शन को कॉल कर लेगा, मगर एक जो बना मेन Class जो बनी वो क्या है, कार की है। तो इसको ही समझने का लॉजिक है कि एक Class के आप क्या बना सकते हैं, मल्टीपल क्या बना सकते हैं, Objects बना सकते हैं। देखिए मैं इसको रन करके आपके सामने दिखा देता हूं। देखिए टेन आया, तो पहले ऑब्जेक्ट से भी टेन आया और दूसरे ऑब्जेक्ट से भी क्या है, टेन आया है ए की वैल्यू। तो आपने एक Class बनाई और दो ऑब्जेक्ट बनाए। ऑब्जेक्ट बनाना बहुत ही सिंपल है, बस ये ध्यान रखिएगा ये Class से बाहर बन रहा है, Class के अंदर कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं बनता। ऑब्जेक्ट हमेशा कहां बनता है, Class के बाद में बनता है, जब Class का काम पूरा क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। अब देखिए अब फंक्शन कैसे बनेगा, एक चीज का ध्यान रखिए। देखिए अब Class के अंदर आप फंक्शन कैसे बना, वैसे Class के अंदर हम जो बनाते हैं उसको हम मेथड कहते हैं। फंक्शन तो हम ये वो भी बना सकते हैं, हम Class के बाहर भी डिक्लेयर कर सकते हैं, Class की जरूरत नहीं है, मगर हम मेथड्स को कहां पे डिफाइन करते हैं, Class के अंदर। अब मेथड और फंक्शन सेम टाइप के ही होते हैं, सेम प्रोसेस का काम होता है, बस मेथड Class के अंदर डिफाइन होते हैं, फंक्शन आप Class के बाहर भी क्या कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं। देखिए अब मैं यहां पे क्या करता हूं, एक मेथड बनाता हूं। देखिए मेथड बनाने के लिए या फंक्शन बनाने के लिए आप कह सकते हैं यहाँ पे यूज होगा डीईएफ कीवर्ड। ये पहले भी मैं आपको बता चुका हूं, जहां पे मैंने फंक्शंस को बनाया था, आपके सामने मैंने फंक्शन को क्रिएट करके दिखाया था कि फंक्शन कैसे क्रिएट होता है। तो डीएफ कीवर्ड से हम फंक्शन को क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं। अब फंक्शन का नाम, तो फंक्शन का नाम मैंने यहां पे दे दिया, मान लीजिए सम वैल्यू। एक फंक्शन बनाया और फंक्शन का नाम क्या दे दिया मैंने, सम वैल्यू। फिर हम यहां पे कॉलन, फंक्शन स्टार्ट हुआ। अब देखिए एक चीज का ध्यान रखिएगा गाइस कि जब भी Python के अंदर आप Class के अंदर फंक्शन बनाएंगे तो आपको इसके बीच में एक आर्गुमेंट पास करना पड़ेगा। वो आर्गुमेंट खुद में एक ऑब्जेक्ट का काम करता है। कैसे ऑब्जेक्ट का काम करता है मैं बता देता हूं। यहां पे मैं एक आर्गुमेंट ले लेता हूं सेल्फ नाम का।
सेल्फ से क्या कर सकते हो आप, सेल्फ के थ्रू इस वेरिएबल को भी कॉल कर सकते हो, मतलब वो जो ए, ए इक्वल टू टेन है, क्योंकि वो Class का वेरिएबल है मगर इस फंक्शन का वेरिएबल नहीं है। तो सेल्फ खुद में एक ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। अगर आप सेल्फ का यूज, मतलब सेल्फ नाम जरूरी नहीं है, नाम कुछ भी दे सकते हैं, मगर मोस्टली हम Python में जो, जो देते हैं वो हम क्या देते हैं, सेल्फ। सेल्फ का मतलब आप ये समझ जाएंगे दिस, मतलब खुद में एक ऑब्जेक्ट का काम करता है ये। एक आर्गुमेंट रखना जरूरी है, आप कभी भी Python के अंदर आप अगर Class के अंदर फंक्शन बना रहे हैं तो, अगर Class के बाहर फंक्शन बना रहे हैं तो आर्गुमेंट देना जरूरी नहीं है, मगर यहां पे एक आर्गुमेंट देना जरूरी है। अब आप यहां पे प्रिंट कर देंगे, प्रिंट मैं कर देता हूं ट्वेंटी प्लस थर्टी। एक फंक्शन बनाया डीएफ सम वैल्यू और प्रिंट क्या कर दिया मैंने ट्वेंटी प्लस थर्टी। तो सेल्फ का यूज आएगा आगे, मैं आगे आपको बताऊंगा सेल्फ का यूज। ये ध्यान रखना कि कभी भी आपको फंक्शन बनाना है तो सेल्फ को रखना क्या करना है, मैंडेटरी रखना है आपके लिए। चलिए देखिए, देखते हैं अब हम इस फंक्शन को क्या करते हैं, कॉल करते हैं। ऑब्जेक्ट तो बना हुआ है, ऑब्जेक्ट वेरिएबल को कॉल कर सकता है तो फंक्शन को भी कॉल कर सकता है। तो फंक्शन को कॉल करने के लिए अब मैं यहाँ पे प्रिंट नहीं यूज करूंगा। प्रिंट ये इसलिए यूज नहीं करूंगा क्योंकि अंदर आपने फंक्शन के अंदर प्रिंट करा रखा है। बस आप ऑब्जेक्ट के through demo object dot function का नाम आप यहाँ पे पास कर देंगे सम वैल्यू, बस ये। तो यहाँ पे देखिए इस ऑब्जेक्ट के थ्रू मैं सम वैल्यू फंक्शन को क्या कर रहा हूं, कॉल कर रहा हूं। तो यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बना है डेमो ऑब्जेक्ट, उसके थ्रू आप क्या कॉल कर रहे हैं, सम वैल्यू नाम का फंक्शन। अब देखिए मैं यहाँ पे रन करता हूं जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि इस ऑब्जेक्ट ने इस फंक्शन को कॉल किया है कि नहीं। देखिए देखिए 50 आपके सामने प्रिंट हो गया है। इसका मतलब है कि आपने जो इक्वेशन बनाई है इसके अंदर वो क्या हो रही है, चल रही है। तो आप ऑब्जेक्ट के थ्रू आप वेरिएबल को कॉल कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट के थ्रू आप फंक्शन को कर, कर सकते हैं। तो ये एक तरह का टेम्पलेट हुआ जिसके अंदर मैंने फंक्शन और वेरिएबल को क्या कर रखा है, डिफाइन कर रखा है Class, और फिर ऑब्जेक्ट, उस ऑब्जेक्ट के थ्रू आप उसको क्या कर देते हैं, कॉल कर देते हैं। देखिए एक बार और मैं रन करके आपके सामने दिखा देता हूं, ये क्लियर स्क्रीन कर देता हूं। देखिए आपके सामने ये आ गया टेन, टेन और फिफ्टी। टेन टेन तो वो किससे आया, इन दोनों से आया, और फिफ्टी किससे आया, उस फंक्शन का आउटपुट आया।